विवेक तिवारी हत्याकांड ने पूरे देश को दहला दिया है। जिस तरह से एक पुलिस वाले प्रशांत चौधरी ने विवेक की हत्या कर दी, उससे आम आदमी और पुलिस के बीच दूरी बढ़ गई है। इस बीच क्या आपको एक खबर है कि उस रात प्रशांत चौधरी के साथ एक सिपाही और था जिसका मीडिया में जिक्र तक नहीं हो रहा है। सना के खुलासे के बाद पता चला है कि असली गुनहगार तो वही है। सना का मजिस्ट्रेटी बयान दर्ज। सना का कलमबंद मजिस्ट्रेटी बयान दर्ज हो गया है। इस बीच सना ने एक बड़ा खुलासा कर दिया है जो अब तक राज ही था। पूरे घटनाक्रम में सिर्फ गोली मारने वाले सिपाही प्रशांत चौधरी का नाम ही आ रहा है, जबकि आपको मालूम है कि उस दिन उसके साथ संदीप नाम का सिपाही भी मौजूद था। देखिए कैसे निकला असली गुनहगार। सना ने जो सबसे बड़ा खुलासा किया है उसके मुताबिक पूरी वारदात ही दूसरे सिपाही संदीप की वजह से हुई। सना ने बताया कि जब वो कार से जा रहे थे तो दोनों सिपाही आगे अचानक से उनको कार रोकनी पड़ी। सना की की तरफ की खिड़की खुली थी। इसी खिड़की से सिपाही संदीप ने सना को डंडा मारा था जिससे उसको हाथ में चोट भी आई थी। संदीप की फोटो तक सामने नहीं आई है। संदीप की वजह से हुई हड़बड़ाहट, विवेक ने बढ़ा दी गाड़ी। सना का कहना है कि संदीप ने जैसे ही खिड़की से लाठी मारी, विवेक हड़बड़ा गए और उनको लूट की आशंका हुई और उन्होंने गाड़ी स्टार्ट कर दी। इसी के बाद मामला बिगड़ा और प्रशांत चौधरी ने विवेक को गोली मार दी। संदीप भी प्रशांत के साथ जेल में बंद है और दोनों को बर्खास्त करने की कार्यवाही जारी है।